सो गाइज टाटा मोटर्स जल्दी ही इंडियन मार्किट में मच अवेटेड सब कुम्पेक्ट माइक्रो एस्यूवी टाटा पंच को लौँच करने वाला है आज ही टाटा मोटर्स की पंच एस्यूवी की लौँच डेट से जूड़ी होई बहुत ज्यादा इंपोर्टनेट न्यूज निकल कर आई है अगर आप भी टाटा मोटर्स की अपकमिंग HBX यानि की पंच को लेना चाहती हैं तो आज की इस वीडियो में लास्ट तक बंद रहें तो चलिए बढ़ते हैं आज की इंट्रेस्टिंग वीडियो की तरफ सबसे पहले बात करती हैं टाटा पंच SUV के लुक्स और डिजाइन की लुक्स में टाटा पंच SUV का डिजाइन 70-80% सिमिलर होने वाला है इस गाड़ी के कुनसेप्ट डिजाइन से लेकिन टाटा मोटरस ने इस गाड़ी के डिजाइन को बहुत जादा प्रेमियम और स्पोर्टी बनाया है इसके अलावा टाटा मोटरस ने पंच SUV को अपने अलफा आग प्लेटफोर्म पो डिजाइन किया है जिससे अपकमिंग पंच SUV की सेफटी टोप नोच हो जाती है इसके अलावा टाटा पंच SUV के साथ हमें काफी सारे बहतरीन फर्स्टीन सेग्मेंट फीचर्स मिला करेंगी इस गाड़ी के साथ हमें floating desktop touchscreen, android auto and apple carplay, automatic climate control, steering mounting audio controls, height adjustable driver seats, cruise control, rear wipers, rear washers जैसे बहतरीन फीचर्स मिला करेंगी तो यार चलिए अब बात करती हैं टाटा पंच SUV की इंडिया launch date और इस गाड़ी के prices के बारे में एक अनुमान की हिसाब से टाटा पंच SUV के base model का price लगबग 4.8 lakh रूपीज और इस गाड़ी के top model का price लगबग 7.1 lakh रूपीज एक showroom daily होने वाला है और इसी के साथ टाटा मोटर्स इस गाड़ी को जल्दी ही Indian market में launch करने वाला है टाटा मोटर्स इस गाड़ी को October तक Indian market में officially launch कर देगा 2nd of October टाटा पंच SUV की Indian launch date होने के काफी ज़्यादा chances है So guys आपको टाटा पंच SUV कैसी लगी? क्या आप भी टाटा पंच SUV को लेना चाहती है? मुझे comment section में ज़रूर बताएं Thank you